नमस्कार, आप देख रहे हैं Aap Ki Baat Chhattisgarh. आपके साथ मैं हूं अभिलाष मिश्रा। छत्तीसगढ़ के CM भूपेश बघेल ने एक बार फिर बीजेपी पर बड़ा हमला किया है। दरअसल यूपी के CM योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधते साधते उन्होंने भगवा को तो सर्वोच्च त्याग का प्रतीक बता दिया, लेकिन बजरंग दल को भगवा की आड़ में वसूली करने का काम करने वाला संगठन बता दिया, जिसके बाद बीजेपी ने पलटवार कर दिया है। बीजेपी ने कहा है कि कांग्रेस और CM की सोच में ही कंफ्यूजन है और इसीलिए वो ऐसी बातें करते हैं और खुद कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति करती है। तो वसूलीबाज बजरंगी को लेकर के छत्तीसगढ़ की सियासत हो गई है गर्म, और इसी पर करेंगे आज आपकी बात। CM बघेल ने क्या कहा है ऐसा जो कि बीजेपी को और बजरंग दल को बहुत नागवार गुजरा है, सुनिए सबसे पहले CM बघेल का यह बयान।
भगवा का अर्थ ये सर्वोच्च त्याग, और ये जितने बजरंगी लोग घूमते हैं ना, वो वसूली के लिए घूमते हैं, त्याग के लिए नहीं घूमते। तो उसका अर्थ पहले समझ ले। भगवा धारण करने, कोई भी कप-, रंग का कोई भी कपड़ा पहन सकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यदि आप भगवा धारण कर रहे हैं, इसका मतलब आपने सब कुछ त्याग दिया है।
तो जाहिर सी बात है कि इस पूरे बयान के बाद अब बीजेपी भी हमलावर है। क्या कह रहे हैं संजय श्रीवास्तव, ये भी सुनिए।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कंफ्यूज्ड हैं। एक और वो भगवा का विरोध नहीं कर सकते, इसलिए भगवा को शौर्य का प्रतीक तो कह रहे हैं, लेकिन मन के अंदर में जो कांग्रेसी भाव है कि इस भगवा का विरोध किस तरीके से किया जाए, तो माध्यम उन्होंने बनाया है बजरंग दल के लोगों को और बजरंगियों को कि बजरंग दल के लोग इस भगवा का दुरुपयोग कर रहे हैं। ठीक है, भगवा शौर्य का प्रतीक है और इस देश के अंदर में जहां शौर्य को प्रकटीकरण करने की आवश्यकता होगी, वहां पर बजरंग दल नहीं बल्कि हिंदुस्तान का एक एक नागरिक उस शौर्य को प्रदर्शित करेगा।
और आइए अब देखते हैं क्या है News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh के आज के सवाल। ये सवाल आपको दिखाते हैं और फिर डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले सवाल देखिए, भगवा पहने बजरंगी क्या कर रहे हैं वसूली? ये सबसे बड़ा सवाल है जो खड़ा किया है CM भूपेश बघेल के बयान ने। CM बघेल का बीजेपी पर बड़ा बड़ा वार, भगवा की आड़ में करते हैं व्यापार। बीजेपी बोली कांग्रेस की सोच में कंफ्यूजन, राजनीति में है तुष्टिकरण। छत्तीसगढ़ में CM बघेल के बयान से सनसनी,कहा वसूलीबाज हैं बजरंगी। ये बड़ा बयान दे दिया है, वसूलीबाज हैं क्या बजरंग दल के लोग? और जाहिर सी बात है इतने बड़े बयान के बाद तो सियासत गर्म होगी ही। आइए सीधे रुख करते हैं हम अपने मेहमानों का, उनका रुख कर लेते हैं हम।
हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़ चुके हैं, सीधे रुख करते हैं हम धनंजय ठाकुर, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रवक्ता। धनंजय जी, बहुत स्वागत है आपका News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। हमारे साथ जुड़ चुके हैं घनश्याम चौधरी जी, महामंत्री हैं विश्व हिंदू परिषद के, उनका भी हम स्वागत करते हैं। घनश्याम चौधरी जी, आपका भी बहुत स्वागत है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार राम अवतार तिवारी जी जुड़े हुए हैं। राम अवतार जी, आपका भी News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh पर स्वागत है। और सुशांत शुक्ला, बीजेपी के वरिष्ठ नेता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुशांत जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं आता हूं घनश्याम चौधरी जी, बजरंगी हो या विश्व हिंदू परिषद के नेता या भगवा पहन करके राजनीति करने वाले लोगों को सीधे तौर पर कहा है वसूलीबाज, क्या पहली प्रतिक्रिया आपकी?
जी, माननीय भूपेश बघेल जी ने जो कहा कि भगवा पहनने वाले वसूली करते हैं, तो सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि इन्होंने कहा ये पहली बार नहीं है, इनके ऊपर के शीर्ष नेता भी इस तरीके का बयानबाजी करते हैं और इस तरीके के बयानबाजी करके अपनी राजनीति को सिद्ध करने का कार्य करते हैं।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए बहुत कोई बड़ी
सुशांत जी, बातों को मत घुमाइए।
आतंक, जाति, पंथ का मैं घुमा के जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं साहब, मैं जवाब दे रहा हूं, सुनिए जवाब।
भगवा को लेकर के उन्होंने कहा है, भगवा भगवा को लेकर कुछ नहीं कहा सुशांत जी, उन्होंने बी जी जी हाँ, तो भगवा भगवा को लेकर कुछ नहीं कहा। हाँ
तो भगवा पे, भगवा पे उन्होंने बजरंग भगवा पहन के बताया, तो मैं बता रहा हूं ना कि आखिर इनको आपत्ति किस बात पर है, ये बौखलाए के हुए हैं।
जी।
जाति पंथ मजहब संप्रदाय के नाम पर सत्तर साल तक तुष्टीकरण की राजनीति करने वाले कांग्रेस के छद्म गांधियों की चरण वंदना करने वाले कांग्रेसी जब इस देश में मोदी जी के नेतृत्व में सर्व का विकास, सबका विश्वास, काम के काम के देखते हैं तो बौखला जाते हैं और ऐसा बयान देते हैं।
हम्म।
परंतु विषय का बात है कि जिस प्रदेश का स्वयं में मुख्यमंत्री और उनके युवा नेता देश में खनिज के, नशे के, अराजकता के, अन्य आपराधिक गतिविधियों के, काला बाजारी के, जमीन कब्जा के सट्टे और जुए में संलिप्त हो, तो क्या वो कांग्रेस का तिरंगा ओढ़ के जाते हैं क्या?
हाँ। हम्म।
मैं पूछना चाहता हूं इनसे।
अच्छा सुशांत जी।
और तो और एक बात है कि भूपेश बघेल जी के साथ एक सबसे बड़ी तकनीकी दिक्कत क्या है कि वो अपने किसी दो लोगों को फॉलो करते हैं, एक तो अपने स्वयं के पिताश्री को और दूसरा अपने नेता दिग्विजय सिंह को, जो मानसिक व्यवस्था को खो चुके हैं इस देश में।
हम्म। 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 ना ना, आप पर्सनल हो जाते हैं सुशांत जी, आप कहां चले जाते हैं?
और उनकी, उनके राह पर, उनके नहीं, मैं बोल रहा हूं अपने नेताओं के दिशा निर्देश अपने पिताजी की राह पर है, जो भगवान राम को गाली बकते हैं, जो भगवान राम को गाली बकते हैं, उनसे क्या उम्मीद करेंगे आप?
आप किसी के ना ना ना, इतना पर्सनल नहीं होना, ठीक है। मैं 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 राम अवतार जी के पास आता हूं ना सर, राम अवतार जी के पास चलेंगे, वरिष्ठ वरिष्ठ पत्रकार हैं, राम अवतार जी के पास आइए सर प्लीज, राम अवतार जी के पास आते हैं। राम अवतार जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं, यह बयान क्या गैर जरूरी बयान है या आपको लगता है कि इस पूरी तरह सोचा समझा सियासी बयान है? भगवा की तारीफ भी की है इस बयान में CM बघेल ने, बहुत सोच समझ करके, और सीधे तौर पर बजरंगियों को निशाने पर लिया है, लेकिन बजरंगियों को वसूलीबाज कहना क्या यह ठीक है?
अभिलाष जी, कोई भी संस्था, कोई भी समिति, कोई भी राजनीतिक दल में सभी लोग खराब नहीं होते और सभी लोगों का जो उद्देश्य है वो भी खराब नहीं होता। इसलिए किसी संस्था को खराब पूरी तरह से नकारा नहीं जा सकता।
हम्म।
जहां तक बजरंग दल की बात है, बजरंग दल का जो गर्म खून के लोग हैं, हुल्लड़ ब्रिगेड है, और जिस तरह के हिंदुत्व की जो विचारधारा है उसको लेकर अपनी बात को कहने का जो उनका तरीका है, सलीका है, वो उग्रता से है, इसलिए उनके बारे में ऐसी इमेज बन गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
परंतु ऐसा नहीं है। बजरंग दल कई जगहों में बहुत अच्छे तरीके से जो अपना उद्देश्य है, हिंदुत्व का उद्देश्य है, या शासन या प्रशासन या राजनीतिक दलों को जो राजनीतिक मजबूरी के तहत अपनी बात नहीं कह सकते, उनको अपनी विचारधारा, अपनी बात मनवाने के लिए वो बड़ी प्रतिबद्धता के साथ लड़ाई लड़ते हैं।
हम्म। ठीक है, हम्म। ठीक है,
उस लड़ाई में वो कहीं हारते हैं, कहीं जीतते हैं, कहीं पीटते हैं।
हम्म।
एक बात। दूसरी बात, वसूलीबाजी की बात है तो हर राजनीतिक दल, हर संस्था जो जन सहयोग से ही चलती है, किसी की छवि ऐसी बन जाती है, किसी की छवि ऐसे नहीं बनती है।
ठीक है, हम्म। ना, लेकिन मेरा मेरा तिवारी जी, मेरा सवाल यह है कि क्या वसूलीबाज वसूलीबाज जो शब्द है, क्या आप इत्तेफाक रखते हैं वसूलीबाज शब्द से?
ये एक संस्था चलाने का एक अलग-अलग तरीका हो सकते हैं।
देखिए, उग्र होना, हंगामा होना करना, गर्म खून होना, ये अलग चीजें हैं। वसूलीबाज जो है वो एक दूसरे अर्थ में कहा गया है। क्या आप उससे इत्तेफाक रखते हैं उस शब्द से? क्या बजरंगियों के साथ वो शब्द ठीक इस्तेमाल किया गया?
मैं मैं इस तरह की बातों से इत्तेफाक नहीं रखता।
जी।
मैं इस तरह की बातों से, खासकर मुख्यमंत्री जी बड़े पद में हैं और बड़े आ, उनकी जो सोच है उसको लाखों लोग फॉलो करते हैं, तब हमें ऐसी भाषाओं, ऐसी संयमित तरीके से उन बातों को भी कहा जा सकता है।
जी। ठीक है।
और इस जो बजरंग दल है, बजरंग दल को भी अपना जो उद्देश्य है, उद्देश्य के जो तरीके हैं, उसमें सेवा भावना को ज़्यादा जोड़ना चाहिए और सेवा भाव से भी एक अच्छी अच्छे तरीके से काम जो अपना एक गाइडलाइन है उसके लिए किया जा सकता है।
हम्म। हम्म। ठीक है। घनश्याम जी, मैं आपके पास आता हूं सर। देखिए, आज आरोप लगे हैं पॉलिटिकल, लेकिन यह कहा जाता है कि बजरंग दल का जब भी नाम आता है तो वहां पर उग्रता, अनुशासनहीनता, इस तरह की चीजें दिखाई देती हैं। तो आपको लगता नहीं कि थोड़ा एक बार हम आत्म अन्वेषण भी कर लें, थोड़ा सा चीजों को ठीक भी कर लें, व्यवस्थित भी कर लें, और संघ से ज्यादा बेहतर अनुशासन कौन सिखा सकता है किसी संगठन को? तो क्या आपको लगता है कि थोड़ी सी गुंजाइश इधर भी है सुधार की?
निश्चित निश्चित तौर पर आप निश्चित तौर पर आपने जो कहा कि संघ का अनुशासित संगठन बजरंग दल विश्व हिंदू परिषद है, उसके हम सभी कार्यकर्ता हैं और आपको ऐसा दिखता है कि सिर्फ बजरंग दल उग्रता ही करता है, परंतु एक चीज मैं निश्चित करना बताना चाहूंगा कि बजरंग दल के आपने सेवा कार्य शायद नहीं देखे।
हम्म।
अभी कोरोना काल में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया सेवा के कार्य में।
हम्म।
आज हमारे यहाँ पर, हमारे कार्यालय के अंदर पर विश्व हिंदू परिषद की पाठशाला चलती है, विश्व हिंदू परिषद का चिकित्सालय चलता है, बजरंग दल उस पर बढ़ चढ़ के कार्य करता है।
हम्म
यह आप लोगों को दिखता नहीं शायद, परंतु हाँ यह आपको दिखता है कि हम उग्रता करते हैं। मैं निश्चित कहूंगा कि अगर किसी कार्य को करने के लिए हमको थोड़ा सा टेढ़ा होना पड़ता है तो मैं उस पर गर्व महसूस करता हूं कि किसी कार्य को मनवाने के लिए, मानने के लिए मैं टेढ़ा होता हूं तो मैं टेढ़ा ही रहूंगा। परंतु जिस कार्य को लेकर के जो कोई नहीं कर सकता, आज आप देखते हैं कि हिंदू समाज के अंदर पे लव जिहाद पर जो बहनें जाती हैं, वो जब लव जिहाद हो जाता है, बहनें जब जाती हैं तो घर के लोग, लड़की बच्ची के माँ बाप बजरंग दल के पास आते हैं।
हम्म ठीक है,
गाय का जहां विषय आता है, गाय की रक्षा को लेकर के जब बात आती है तो कोई कांग्रेस, कोई सपा, कोई जपा के पास नहीं जाता।
उसी के लिए तो कहा जा रहा है कि गाय के गाय के ट्रक रोक करके वसूली कर रहे हैं घनश्याम जी, यही तो आरोप है।
मात्र एक संगठन है युवाओं का, जो बजरंग दल। नहीं नहीं, मात्र एक संगठन है बजरंग दल जिसके पास जाता है। रही बात माननीय भूपेश बघेल जी की, मैं निश्चित कह रहा हूं आपसे, पहले भी कहा मैंने कि आपने कह तो दिया, मैं ऐसा मानता हूं कि आप माननीय नंद कुमार जी बघेल के सुपुत्र है, चिरंजीवी हैं, तो यह भाषा वापरेंगे।
हम्म
कम से कम आप साइंस कॉलेज के विद्यार्थी हैं, कम से कम उस विद्यार्थी, उस पाठशाला का, उस महाविद्यालय का तो मान रखे होते कि आप जो भाषा बोल रहे हैं बिना तथ्य के साथ आरोप बोल रहे हैं।
ठीक है, ना ना ठीक है। धनंजय जी, धनंजय जी आपके पास आ रहा हूं, फिर सुशांत जी के पास आऊंगा। धनंजय जी ठीक है, ठीक है घनश्याम जी, धनंजय जी मुझे ये बताइए सर, देखिए CM भूपेश बघेल को हमने जब भी देखा है वो बहुत सीधा बोलते हैं, सपाट बोलते हैं, लेकिन बहुत तोल मोल करके बोलते हैं। आपको लग रहा है कि वसूलीबाज थोड़ा ज्यादा हो गया और ये सियासत में चूंकि शायद उत्तर प्रदेश के चुनावी माहौल से आए थे और एयरपोर्ट पर ही लोगों ने उनको रोक लिया, पत्रकारों ने, हमारे मित्रों ने, तो शायद वो उसी मोड में रह गए, मोड चेंज नहीं कर पाए वो।
देखिए अभिलाष जी, मैं आपको स्पष्ट बता देना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री माननीय श्री भूपेश बघेल जी सीधा बोलते हैं और सच को बोलते हैं।
हम्म।
अगर सच बोलने से किसी को पीड़ा हो रही है तो उन लोगों को आत्म अवलोकन करना चाहिए, आत्ममंथन करना चाहिए, आखिर इसी परसेप्शन उनकी क्यों तैयार हुई है। और निश्चित तौर पर मैं तो कह रहा हूँ हर जगह वही हालात उत्पन्न हुए हैं।
हम्म।
जिस प्रकार से वरिष्ठ पत्रकार जी ने कहा कि हुल्लड़ करना, हंगामा करना, भाई ये ऐसा चरित्र मैं समझता हूँ जो भगवा धारण करता है उसका नहीं होता है।
हम्म।
मैंने कहा ना, हमारे तो पूजनीय शंकराचार्य जी हैं, शांत स्वभाव के हैं, समाज को दिशा देते हैं, मानव सेवा में लगे, देव के ईश्वर के बारे में बात करते हैं, वो भी तो भगवा धारण किए हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जिस प्रकार से भगवा के आड़ में कुछ लोगों के द्वारा मैं तो कहूंगा और कुछ संगठनों के द्वारा कहूंगा, तो सच तो सच होता है।
हम्म।
सच में अगर किसी को पीड़ा होती है तो उनको आत्मावलोकन करना चाहिए, उसमें आत्ममंथन करना चाहिए उनको।
लेकिन धनंजय जी देखिए, घनश्याम जी ने आपको कहा कि अगर लव जिहाद कुछ होता है कहीं तो लोग उनके पास आते हैं, बजरंग दल के पास आते हैं, गौ तस्करी होती है तो बजरंग दल के पास आते हैं, और इस तरह के मामले जो हैं उनको लेकर के वो उनकी छवि उग्र हो रही है, इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
देखिए अभिलाष जी, मैं तो घनश्याम चौधरी जी से कहना चाहूंगा, पंद्रह साल के रमन शासन काल के दौरान पे आप देखेंगे गौ माता के अनुदान को डकारने काम भाजपा नेताओं गौशाला में हुआ है।
हम्म।
सगुन गौशाला भाजपा नेता का था जिस पर एक हजार से अधिक गांव की निर्मम हत्या हुई। उस दौरान कहाँ था बजरंग दल, कहाँ थे बजरंग दल के नेता?
हम्म। ठीक है, ठीक है सुशांत जी, अंतिम बीस सेकंड में सुशांत जी आपके पास आना
एक मैं सगुन गौशाला के अलावा ऐसे कई
ठाकुर
चाहूंगा।
उदाहरण आपको
साहब, तब भी
सुशांत जी
दे दूंगा छत्तीसगढ़
बजरंग दल
मुझे ये बताइए सर,
में,
विश्व हिंदू परिषद
ठीक है
उस दौरान किस प्रकार
सामने
घनश्याम जी,
से।
विरोध करने के लिए खड़ा होता था,
और एक सेकंड दीजिए, एक सेकंड, एक सेकंड अभिलाष जी,
धनंजय जी ठीक है, हाँ बोलिए धनंजय जी बोलिए।
तब भी विरोध करने के लिए बजरंग दल विश्व हिंदू परिषद खड़ा होता था।
धनंजय जी, आपने अपनी बात पूरी कर लें। धनंजय जी,
मैं बोल रहा हूं उस दौरान कितने बार बजरंग दल ने,
हम्म, बोलिए धनंजय जी, प्लीज बोलिए।
मैं उस दौरान कई ऐसे घटनाएं का जिक्र करना चाहूंगा।
जी।
यही तो बजरंग दल था ना छत्तीसगढ़ में पंद्रह साल में इतने गौ माता की निर्मम हत्या हुई, गौ माता का अनुदान खाया गया, गौ माता के लिए कोई उपयोग नहीं किया, चारा गा के जमीन को भाजपा के नेताओं ने कब्जा कर लिया।
ठीक,
तो उसके बाद कहां था बजरंग दल? आज जब गौ माता की सेवा छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की सरकार कर रही है, गोठान बना रहे हैं, चारागाह बना रहे हैं, तब भाजपा अगर बजरंग दल इस प्रकार बात करे तो स्वाभाविक बात है।
ठीक है, ठीक है, हम्म,
और भूपेश बघेल जी सच कहते हैं और सच कहने में वो डरते नहीं है, तो स्पष्ट है।
ठीक है। सुशांत जी, ये भगवा को लेकर के कॉपीराइट तो नहीं है कोई, और भगवा की तारीफ कर दी भूपेश बघेल ने और एक संगठन का बुराई कर दिया, तो उसको भगवा से क्यों जोड़ा जाता है बार बार, और धर्म विशेष से क्यों जोड़ा जाता है?
ये इनकी ये इनकी वैचारिक बौखलाहट है।
जी
जो इस प्रदेश का सबसे बड़ा वसूलीबाज अगर दूसरों पर वसूली के आरोप लगाए तो मिथ्या हो जाती है बातें। छत्तीसगढ़ को लूट की दुकान बनाकर एटीएम को समर्पित करने वाले गांधी परिवार को नेता भूपेश बघेल पहले अपने गिरेबान पे झांके कि वास्तविक वसूलीबाज इस प्रदेश में है कौन।
हम्म,
तो कांग्रेस
ठीक,
वो तो नरेंद्र मोदी जी हैं जो देश को लूट रहे हैं, वो तो नरेंद्र मोदी जी हैं जो देश को लूट रहे हैं और अडानी अंबानी को सौंप रहे हैं।
के प्रत्येक कार्यकर्ता और नेता वसूलीबाज है। अरे साहब, आप वसूलीबाज हो। अठारह ऐसे कार्यकर्ता आपके गिरफ्तार हुए हैं इस केस में, शराब के केस में, अपराध के केस में,
वो तो नरेंद्र मोदी जी हैं
ठीक है।
लूट के केस में, खरीद के लूट में।
जो रिजर्व बैंक को लुटवा दिए, जो सरकारी कंपनी को लुटवा रहे हैं,
चरण वंदना करने वाले
ना ना,
जो देश को लुटवा रहे हैं,
कांग्रेसी दूसरों की उंगली ना उठाएं,
एक मिनट,
उससे बड़ा वो तो नरेंद्र मोदी जी का चरित्र
दूसरों को उंगली ना उठाएं। साहब, मैंने
राम
है जो
धनंजय जी
अवतार जी के पास
अडानी
को बड़ी गंभीरता से
आते हैं।
अंबानी के चरणों में
सुशांत जी
सुना है, मुझे मेरी बात
पूरे
एक मिनट,
पूरी करने दीजिए।
देश संपत्ति अर्पित।
सुशांत जी एक मिनट, सुशांत जी क्या, एक मिनट, धनंजय जी, धनंजय जी, धनंजय जी एक मिनट रुक जाइए।
और ये भाजपा का षड्यंत्र साजिश है, लूटने का काम, लुटाने का काम, चंदा वसूलने का काम है, भाजपा का काम है, भाजपा का काम है ये।
सुशांत जी, क्या इस इस बयान का विरोध जताया जाएगा या सिर्फ इसे याद रखा जाएगा, चुनाव के वक्त इस पर काम किया जाएगा?
और सबसे बड़ा लुटेरा मैं तो कहूंगा ना, सैनिकों के नाम से भी जो पैसा खा जाए उससे बड़ा कुछ नहीं हो सकता।
विरोध था, है और रहेगा, सिर्फ चुनाव नहीं।
ठीक है,
सबसे बड़ा लुटेरा मत
भूपेश बघेल जी को हर महीना
राम अवतार जी के पास अंतिम एक्सपर्ट कमेंट के लिए आता हूं।
कहूंगा जो देश के संपत्ति को बेच रहे हैं, अडानी अंबानी के चरणों में अर्पित
धनंजय जी एक मिनट, राम अवतार जी के पास आ रहा हूं।
अरे साहब,
कर रहे हैं।
ना ना ना, धनंजय जी, राम अवतार जी के पास आ रहा हूं।
लुटेरे उंगली खुद उठाते हैं तो डकैत हो जाते हैं।
राम अवतार जी मुझे बताइए सर, क्या हम ये माने कि उत्तर
अरे
छत्तीसगढ़ को
प्रदेश का चुनाव जो है
अडानी
डकैती राज के
वो खत्म होने की
अंबानी के चरणों
चरण वंदना में
तरफ बढ़ चला है?
में जो पड़े वो क्या बात करेंगे?
समर्पित करने वाले कांग्रेसियों अपने गिरेबान पे झांको पहले
सुशांत जी, धनंजय जी
सरकारी
कि
प्लीज,
संपत्तियों को जो लुटा रहे हैं,
छत्तीसगढ़ की ग्यारह जोन की
सुशांत जी, धनंजय जी प्लीज,
रिजर्व बैंक को लुटा दिए,
परिवार की चरण वंदना
आप वन टू वन में आ जाते हैं सर,
एयरपोर्ट को
करने वाले,
सर
लुटा दिए,
चाटुकारिता करने वाले
माफी के साथ धनंजय जी प्लीज,
रेलवे स्टेशन को लुटा दिए, हमारे
छद्म गांधियों के चाटुकार
धनंजय जी प्लीज,
सैनिकों के
अपने गिरेबान पे
धनंजय
सैनिकों के अधिकार
झांके पहले।
जी प्लीज, सुशांत जी, सुशांत जी आप एक मिनट, मैं अंतिम अंतिम एक अंतिम एक एक
को जो लुटा दिए, इससे बड़ा लुटेरा कोई होगा? अगर ये सारे कर्म कोई
अरे
सवाल ले
करते हैं तो सिर्फ
खुद डकैत
रहा हूं।
नरेंद्र मोदी जी हैं और भारतीय जनता पार्टी करती है।
हो, दूसरों पर उंगली क्यों उठाते हो?
सुशांत जी आप शांत रहें। राम अवतार जी मुझे बताइए, क्या ये उत्तर प्रदेश, धनंजय जी, धनंजय जी आप थोड़ा सा संयम रखें सर।
ये सारे चरित्र संघीय और भाजपाइयों का लूटना और चंदा वसूलना।
छत्तीसगढ़ की जनता जवाब देगी धनंजय जी, चिंता ना करो।
अच्छा सुशांत जी आप लोग बाहर निकल के आप वन टू वन कर लीजिएगा सर, एक मिनट दीजिए मुझे, मैं जानना चाह रहा था धनंजय जी से।
बिल्कुल देगी। अभी 2022 में उत्तर प्रदेश से योगी की विदाई है और 2024 में नरेंद्र मोदी जी की छत्तीसगढ़ में हो गया, भाजपा फिर गर्त में जाएगी।
आपके नेता जमानत भी बचा पा रहे धनंजय जी यूपी में।
आप लोगों के वसूली और लूटपाट पर देश देख
आपके भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ का मॉडल लेके
चलिए मैं
रहा है, कैसा
जहां जाते हैं,
राम अवतार जी से अंतिम
सरकारी संपत्ति को
जहां जहां पैर
कमेंट ले रहा हूं, इन दोनों का
बेच रहे हैं,
पड़े
ऑडियो माफी के साथ
सत्तर साल में
हो रे
आप डाउन
जो।
बंजारा।
कीजिए, माफी के साथ डाउन कीजिए दोनों का ऑडियो, नहीं मानना है मेरी बात। राम अवतार जी एक्सपर्ट कमेंट दीजिए मुझे, क्या आपको लगता है कि ये तल्खी और बढ़ेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के चुनाव का जो है वो इतिश्री लगभग हो गई है और अब छत्तीसगढ़ की सियासत को गर्म करना है, तो जाहिर सी बात है कि ऐसी गर्मी, ऐसे शब्द और वसूलीबाज और इस तरह की चीजें निकलती रहेंगी।
अभिलाष जी, जो चुनाव हो रहे हैं उसमें जरूरी मुद्दे जो हैं, जनता से जरूरी जो बिजली, पानी, सड़क, भूख, नौकरी, वो मुद्दे जो दरकिनार हो गए हैं।
हाँ।
और राजनीति इस समय हिंदुत्व के इर्द गिर्द है।
जी।
उत्तर प्रदेश में चुनाव उसी तरह हो रहे हैं।
हम्म।
अब मुझे लगता है छत्तीसगढ़ में भी जो चुनाव होंगे वो भी हिंदुत्व पर आधारित होंगे, ऐसे लगने लगा है।
ठीक है, ठीक है, चलिए, तो जाहिर सी बात है,
इसी को हिंदुत्व का भी उग्र रूप जो है, उग्रता जो हिंदुत्व में है नहीं है, वो दिखने को मिल रहा है भाषाओं में।
हाँ, हम्म हम्म हम्म। तो सियासी उग्र हिंदुत्व जो है छत्तीसगढ़ में एंटर कर चुका है और जाहिर सी बात है कि आने वाले दिनों के साथ इसकी गर्मी और बढ़ती जाएगी। बीजेपी या कांग्रेस कौन इसे भुना पाएगी, वक्त बताएगा। फिलहाल हमारे तमाम मेहमानों का, धनंजय जी, घनश्याम जी, रामअवतार जी, सुशांत जी, आप सभी का शुक्रिया। दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।